हरियाणा के नूंह में भड़की हिंसा में अब तक कई लोगों की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि इस हिंसा की आग gurugram तक पहुंची, जहां gurugram में भी दो समुदाय आपस में भिड़ गए। आपको बता दें कि इस हिंसा में gurugram सेक्टर संतावन की मस्जिद में बिहार के सीतामढ़ी जिला के रहने वाले एक इमाम की हत्या कर दी गई। मृतक इमाम सीतामढ़ी जिले के नानपुर प्रखंड के pandaul buzurg panchayat के मनियाडी गांव के रहने वाले थे। बताया जा रहा है कि उपद्रवियों ने मस्जिद में घुसकर उनकी हत्या की और फरार हो गए। वहीं इमाम की मौत के बाद उनके पूरे गांव में मातम छाया है। बता दें कि हाफिज साद एक अगस्त को अपने घर सीतामढ़ी के मनियाडीह गांव जाने वाले थे, इसलिए उनका टिकट भी बन गया था, लेकिन 31 जुलाई की रात उपद्रवियों ने चाकू से गोदकर उनकी हत्या कर दी। घटना के बाद gurugram के स्थानीय थाने में इस मामले को दर्ज कराया गया। वहीं इस मामले में पुलिस ने 10 लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। बता दें कि हाफिज साद अभी अविवाहित थे। वह दिसंबर 2022 से gurugram सेक्टर संतावन के मस्जिद में बतौर इमाम थे। मंगलवार की रात उनका शव उनके गांव पहुंचा। बुधवार को हालांकि उनका कफन दफन हुआ, लेकिन परिवार वाले अभी भी गम में हैं। वहीं मृतक साद के पिता ने बताया कि उन लोगों ने यानी कि दंगाइयों ने 31 जुलाई की रात 12 बजे उनकी हत्या कर दी। हम लोगों को जब इस बात की खबर मिली तो हम हैरान रह गए, हमारे पैरों तले जमीन खिसक गई, पूरे गांव में कोहराम मच गया। वहीं इस शव को gurugram से गांव लाने वाले उनके भाई शादाब ने कहा कि उनके निर्दोष और मासूम भाई की हत्या दंगाइयों ने कर दी। मेरे भाई ने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा था। इसके बाद भी रात को 12 और साढ़े बारह बजे के बीच बुजदिलों ने, दंगाइयों ने, दहशतगर्दों ने उसकी हत्या कर दी। आपको बता दें कि हरियाणा के नूंह में हिंसा भड़की थी, जहां पर दो समुदाय आपस में भिड़ गए थे। हालांकि इस हिंसा की आग अगल-बगल के इलाकों में भी फैल चुकी है। आपको यह भी बता दें कि इस मामले पर अब तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। हालांकि 10 लोगों को हिरासत में लिया गया है पूछताछ के लिए। अब देखना होगा कि इस मामले पर कब तक गिरफ्तारी होती है।